दोस्तों बात करते हैं ITC लिमिटेड के बारे में। एक बहुत ही बड़ी खबर निकल के आ रही है, एक डील हुई है, मेगा डील कह सकते हैं। तो इस डील के बाद में एक बड़ा धमाका हमें ITC के अंदर देखने को मिल सकता है। फिलहाल में अगर पिछले पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखें तो आपको पाँच दिनों से तेजी का माहौल इस समय स्टॉक्स के अंदर दिखाई दे रहा है। धीरे धीरे खिसक खिसक कर ये स्टॉक्स हम लोगों को 220 के आसपास तो पहुंचता हुआ नजर आ चुका है। देखिए इससे पहले ये स्टॉक्स हम लोगों को लगभग दो सौ छब्बीस रुपये से भी ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया था, बट वहाँ से गिरावट देखने को मिली और दो सौ दस रुपये की रेंज में जाने के बाद में इसके अंदर हम लोगों को रिकवरी दिखाई दे रही है। देखिए बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी मानी जाती है एफएमसीजी सेक्टर के अंदर, बट जिस तरीके का मोमेंटम हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है, अच्छे खासे लेवल नहीं बनते हुए नजर आ रहे हैं, ऊपर की तरफ मूव नहीं करता हुआ नजर आ रहा है। लगभग 200 और 250 की रेंज के आसपास ये हम लोगों को मूव करता हुआ नजर आ रहा है। बट अगर देखें तो ओवरऑल मोमेंटम फिलहाल की डेट में हमें इस कंपनी का पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। पिछले एक महीने के अंदर जो भी चाल हमें देखने को मिली है तो नीचे लगभग कह सकते हैं कि 200 जो है पाँच के रेंज के आसपास ये स्टॉक्स आपको दिखाई दिया था और उसके बाद से अच्छी खासी चाल कंपनी के अंदर देखने को मिल चुकी है। लगभग दो सौ छब्बीस रुपये तक के लेवल, इससे भी ऊपर के चार्ट पैटर्न आपको इसके अंदर बनते हुए नजर आए हैं। उसके बाद गिरावट हुई, दो सौ दस रुपये का चार्ट पैटर्न बनता हुआ नजर आया और वापस से तेजी का माहौल इस समय हमें कंपनी के अंदर दिखाई दे रहा है। देखिए पिछले एक महीने के अंदर जो भी मोमेंटम आपको देखने को मिला हो, बट अगर कहीं ना कहीं आपको लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है तो अगर देखें तो पिछले छः महीने में अच्छी खासी चाल जो है आपको स्टॉक्स के अंदर पहले ही देखने को मिल चुकी है। नीचे के लेवल पर बात करते हैं तो अच्छे खासे रिटर्न भी जो है आपके बनते हुए नजर आए हैं। तो कह सकते हैं कि लगभग तीस बत्तीस परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न आपको कंपनी के अंदर देखने को मिल चुके हैं। देखिए लॉन्ग टर्म में अगर आप सोचेंगे तो आपको ज़्यादा रिटर्न मिल जाएंगे, बट अगर आप सोच रहे हैं कि कुछ समय के लिए कंपनी में निवेश कर लिया जाए तो हो सकता है कि स्टॉक्स में हम लोगों को ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न बनते हुए नजर आए, तो इतना अच्छा खासा मूवमेंट आपको कंपनी के अंदर नहीं देखने को मिले। बट बाजार के जो दिग्गज हैं लगातार इसके अंदर पॉजिटिव हैं और मानकर चल रहे हैं कि कहीं ना कहीं स्टॉक्स हम लोगों को एक दिन आसमान छूता हुआ नजर आने वाला है। फिलहाल में कह सकते हैं कि मिट्टी के मोल पे इस समय ये स्टॉक्स मिल रहा है, दो सौ बीस रुपये के आसपास इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। पिछले एक साल के अंदर अच्छे खासे लेवल आपको देखने को मिल चुके हैं। बराबर देखें तो लगभग ऊपर नीचे के चार्ट पैटर्न जरूर बनते हुए नजर आए हैं, बट अगर नीचे के लेवल की बात करते हैं तो लगभग एक सौ पैंसठ रुपये के आसपास यह स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया था। तो फिलहाल की डेट में देखें तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये कंपनी बहुत ही शानदार दिखाई दे रही है। गिरावट जरूर देखने को मिली है, बट हाँ ये बात जरूर है कि ये रिकवरी जरूर करेगी, वापस से जो है जो अपने प्रीवियस हाई है उनको भी ब्रेक करके एक नया हाई बनाने की जरूर कोशिश कर सकती है। फिलहाल में दोस्तों वो क्या खबर निकल के आ रही है और उस खबर का क्या इंपैक्ट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करते हैं उस बड़ी खबर के बारे में। तो ITC का एक कंपनी के साथ में करार हुआ है, डील हुई है और उस कंपनी का नाम है सनराइज़ फूड। तो ITC के साथ में उन्होंने अभी हाथ मिला लिया है। तो ये खबर कल आई थी लगभग चार बज के बारह मिनट पे, यानी कि कल शाम के वक्त। तो बाज़ार बंद हो चुका था, तो कहीं ना कहीं अब इसका जो रिएक्शन हम लोगों को देखने को मिलेगा वो मंडे के कारोबार में देखने को मिलेगा। तो पूरी खबर क्या है सही तरीके से एनालिसिस कर लेते हैं। ITC Limited on Friday said the National Company Law Tribunal NCLT has approved the Amalgamation of its recently acquired spice company Sunrise. देखिए कंपनी है, इस कंपनी का नाम है सनराइज फूड। तो इसके साथ में जो है साझेदारी होती हुई नजर आ रही है। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हमें इसलिए दिखाई दे रही है क्योंकि लगातार कंपनी के अंदर ग्रोथ हो रही है। दूसरी बात यह है कि कंपनी की दो सब्सिडरी कंपनियां हैं, मैं बात कर रहा हूँ सनराइज़ की, सनराइज़ फूड्स की। तो पहली कंपनी का नाम है हॉबिट्स इंटरनेशनल फूड्स और दूसरी कंपनी का नाम है सनराइज़ शीतगृह। तो दोनों ही कंपनी अब जो है ITC की ओन कंपनियां बन जाएंगी। तो जो इसकी कंपनी है, जो इसकी सब्सिडरी कंपनी है, वो अब आई ITC की सब्सिडरीज कंपनी बन जाएंगी। तो इसी इस लिहाज से भी देखा जाए तो पॉजिटिव बताया जा रहा है। और वैसे बात करें तो 2150 करोड़ रुपए के आसपास ये डील इस समय हम लोगों को दिखाई दे रही है। तो अब तैयार हो जाइए क्योंकि स्टॉक्स के अंदर जो हम लोगों को बड़ी हलचल देखने को मिलेगी, क्योंकि इस तरह की खबरें जब बाजार के अंदर आती हैं तो कहीं ना कहीं आपको पॉजिटिव रुझान कंपनी के अंदर नॉर्मल सी बात है देखने को मिलता ही है। दोस्तों लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को इसलिए भी दिखाई दे रही है। देखिए 2016 से लेकर अगर अब तक की बात करें तो कंपनी के अंदर हम लोगों को काफ़ी ग्रोथ देखने को मिली है। देखिए मैं बात कर रहा हूँ रेवेन्यू की, तो कंपनी का रेवेन्यू लगातार हम लोगों को बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। 2016 से लेकर अब तक कंपनी के अंदर हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है। इसी तरीके से देखें तो जो नतीजे रहे हैं अभी हाल फिलहाल में कंपनी के रिजल्ट डिक्लेयर हुए हैं, सेल्स के अंदर भी हम लोगों को इंप्रूवमेंट देखने को मिला था, टोटल इनकम भी बढ़ती हुई नजर आ रही है, नेट प्रॉफिट की भी स्थिति पॉजिटिव दिखाई दे रही है। देखिए ओवरऑल मोमेंटम को समझने की कोशिश करते हैं तो 2019 की जो स्थिति हम लोगों को दिखाई दे रही थी 13,307 करोड़ के आसपास नेट सेल्स ग्रोथ आपको दिखाई दे रही थी। उसके बाद लगातार गिरावट देखने को मिली है, कोरोना वायरस का टाइम था, इस चीज़ को आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। बट उसके बाद से लगातार कंपनी के अंदर हम लोगों को तेजी देखने को मिल रही है। तो हो सकता है कि जब अगले क्वार्टर के नतीजे हम लोगों के सामने हों तो स्थिति जो है आपको और भी बदलती हुई नजर आए। फिलहाल में तो स्थिति इस समय पॉजिटिव दिखाई दे रही है। इसी तरीके से अगर देखें तो टोटल इनकम भी कंपनी की पिछले तीन क्वार्टर से लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही है। चौदह हज़ार छः सौ सत्तर करोड़ रुपए के आसपास हो चुकी है, जो कि पिछले क्वार्टर में आपको दिखाई दे रही थी तेरह हज़ार सात सौ तीस करोड़ के आसपास। इसी तरीके से अगर देखें तो नेट प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट भी बढ़ चुका है, पैंतीस सौ सतासी करोड़ रुपए के आसपास पहुंच चुका है। पिछले क्वार्टर में दिखाई दे रहा था लगभग चौंतीस सौ अट्ठारह करोड़ रुपए के आसपास। तो इसकी स्थिति भी हम लोगों को पिछले तीन क्वार्टर से पॉजिटिव दिखाई दे रही है। तो फिलहाल में तो कंपनी ग्रोथ करती हुई नजर आ रही है, पिछले तीन क्वार्टर से अच्छा खासा जंप कंपनी के बिजनेस में बिजनेस के अंदर देखने को मिल रहा है। दूसरी बात यह है कि अगर देखें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी के अंदर हम लोगों को किस तरीके के चेंजेस दिखाई दे रहे हैं, तो 2016 से लेकर अब तक कंपनी के अंदर हम लोगों को काफ़ी मजबूत लेवल्स देखने को मिल चुके हैं। लगातार कंपनी की सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है। 2016 के अंदर उनतालीस हज़ार करोड़ का डेटा आपको दिखाई दिया था, उसके बाद बयालीस हज़ार करोड़, तिरालीस हज़ार करोड़, अड़तालीस हज़ार करोड़ और अगर अभी हाल फिलहाल की बात करते हैं तो उनचास हज़ार करोड़ से भी ऊपर का ये डेटा आपको पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। इसी तरीके से अगर साथ के साथ में टोटल इनकम देखें तो चालीस हज़ार करोड़, चवालीस हज़ार करोड़, पैंतालीस हज़ार करोड़, पचास हज़ार करोड़, उसके बाद देखें तो बावन हज़ार करोड़ से भी ऊपर का डेटा दिखाई दे रहा है। तो लॉन्ग टर्म में कंपनी के अंदर हम लोगों को ग्रोथ देखने को मिल रही है। अब अगर देखें तो नेट प्रॉफिट की स्थिति किस तरीके से दिखाई दे रही है, देखिए नौ हज़ार चार सौ बानवे करोड़ के आसपास आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद दस हज़ार करोड़, ग्यारह हज़ार करोड़, बारह हज़ार करोड़ और ये बढ़कर इस समय हमें दिखाई दे रहा है लगभग पंद्रह हज़ार पाँच सौ चौरासी करोड़ के आसपास। तो कहने का मतलब ये कि लॉन्ग टर्म में ग्रोथ हो रही है कंपनी के अंदर, बिजनेस मोमेंटम हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट कंपनी का जो है डिस्कस कर लेते हैं। देखिए कंपनी के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें हम लोगों को देखने को मिलती हैं, बट अगर आप लॉन्ग टर्म में माल खरीद के छोड़े हुए हैं तो आपको शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी ज़रूर चेक कर लेने चाहिए। पता चले कि इसके अंदर किस तरीके की खरीदारी हम लोगों को दिखाई दे रही है, एफ I S की एक्टिविटी किस तरीके की है, डी I S की तरफ से किस तरीके का रुझान देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं एफ I S की। तो देखिए दिसंबर 2019 में हम लोगों को 15% के आसपास होल्डिंग देखने को मिला करती थी। वहाँ से देखें तो ओवरऑल मोमेंटम हम लोगों को गिरावट का दिखाई दे रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हल्का हल्का माल निकालते हुए जो है नज़र आ रहे हैं। फिलहाल में तेरह दशमलव तीन एक परसेंट के आसपास होल्डिंग दिखाई दे रही है, जो कि पिछले क्वार्टर से हम लोगों को तेज़ दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे पॉजिटिव संकेत दिखाई दे रहे हैं। इसी तरीके से अगर बात करते हैं डी I S की, तो देखिए घरेलू जो निवेशक हैं उनकी तरफ से रुझान हम लोगों को पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं माल जो है धीरे धीरे करके वो खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। इसी तरीके से बात करते हैं पब्लिक की होल्डिंग की, तो उनकी तरफ से भी हम लोगों को रुझान जो है पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। भले ही स्टॉक्स के अंदर आपको किसी तरह के भी के भी लेवल देखने को मिल रहे हैं, इस समय गिरावट के जो है आपको लेवल देखने को मिल रहे हैं, बट हाँ लॉन्ग टर्म की तरफ जो इंडिकेशन हम लोगों को दिखाई दे रहा है कहीं ना कहीं ऊपर की तरफ ही दिखाई दे रहा है। दोस्तों एक बात और है, जिस तरीके से आप लॉन्ग टर्म के बारे में सोचते हैं, लॉन्ग टर्म में अपनी पोजीशंस होल्ड करते हैं, तो आपको ऐसी कंपनियों के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहिए जो लॉन्ग टर्म में किसी भी तरीके का डिलीवरी के अंदर आपसे ब्रोकरेज चार्ज नहीं वसूलती हों। दोस्तों अगर आप चाहते हैं ऐसी ही कंपनी के अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना तो आप UPSTOX के साथ में जुड़ सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ये कंपनी हम लोगों को दिखाई दे रही है। अभी हाल फिलहाल में कंपनी के अंदर एक ऑफर भी चल रहा है, फ्री में डीमेट अकाउंट ओपन हो रहा है, यानी कंपनी अकाउंट ओपनिंग के लिए आपसे कोई भी चार्ज नहीं ले रही है। दूसरी बात यह है कि डिलीवरी बिल्कुल फ्री है, लॉन्ग टर्म में कोई भी चार्ज होल्डिंग पे आपको नहीं देना पड़ेगा। अगर आप इसके अंदर डीमेट अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है, वहां से जाकर आप सीधे डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.